Hello friends, welcome to my Study Fit Of Physical Education channel. दोस्तों, आज मैं 33वीं ग्रीष्मकालीन Paris Olympic 2024 के बारे में वे सभी इम्पोर्टेंट पॉइंट लेकर आई हूँ जो आपके किसी भी एग्जाम में पूछा जा सकता है। इस वीडियो में इतना मेहनत किया गया है दोस्तों कि आप किसी भी कंपटीशन एग्जाम का प्रिपरेशन कर रहे हो, ऑल इंडिया किसी भी एग्जाम के लिए सभी टॉपिक इसी वीडियो से आपको मिल जाएंगे। एक भी इम्पोर्टेंट पॉइंट यहाँ पे छूटा नहीं है। बस वीडियो को पूरा देखिए, शुरू से लास्ट तक देखने के बाद आपको खुद ही याद हो जाएगा। मैं इस तरह से आपको बताऊंगी और इस तरह से सीरियल बाय मैं इसमें सेट की हूँ कि एक बार वीडियो देखने से ही आपको सब कुछ मालूम हो जाएगा और लास्ट तक वीडियो देखने तक आपको खुद ही पता चल जाएगा मैंने इस वीडियो में कितना मेहनत किया हुआ है आप सबके लिए। तो दोस्तों चलते हैं, वीडियो स्टार्ट करते हैं। आप सभी शुरू से लास्ट तक वीडियो देखिए और निश्चिंत हो जाइए, इससे बाहर कुछ भी क्वेश्चन नहीं आएगा। तो चलते हैं। जैसा कि आप जानते हैं जो हमारा ये कौन सा संस्करण है ये भी पूछ सकता है। 33वीं ग्रीष्मकालीन Paris Olympic 2024 जो है ये 33वीं संस्करण है। इससे पहले 32वां संस्करण जो है 2020 में टोक्यो जापान में हुआ था और इसके बाद जो 34वां संस्करण होगा 2028 में लॉस एंजल्स में होगा। तो सबसे पहले हम देखते हैं जो 2024 की जो पेरिस ओलंपिक है इसकी मेज़बानी किसने किया था। तो मेज़बानी पेरिस जो फ्रांस की राजधानी है, जो दोस्तों ये पेरिस जो है ओलंपिक ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेलों की तीसरी बार मेज़बानी की। इससे पहले यह 1900 एंड 2024 में दो बार कर चुका है एंड यह 2024 का तीसरी बार ओलंपिक खेल का मेज़बानी कर रहा है, तो इसको भी याद रखिएगा। एंड 2028 का जो 34वां ओलंपिक कहाँ पे संपन्न होगा दोस्तों, तो यह ओलंपिक लॉस एंजल्स अमेरिका में संपन्न होगा, याद रखिएगा। एंड अब बात करते हैं ओलंपिक के उद्घाटन समारोह की। तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं उद्घाटन जो है वो मेजबान देश का राष्ट्राध्यक्ष या राष्ट्रपति करता है और समापन जो है आईओसी का अध्यक्ष करता है। तो उद्घाटन समारोह हुआ, तो उद्घाटन समारोह जो है जॉर्डिन्स डू ट्रोकाडेरो सीन नदी के किनारे पेरिस शहर में हुआ, याद रखिएगा। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है यहाँ पे कि जो है प्रथम बार ग्रीष्म ओलंपिक समारोह का उद्घाटन जो है प्रथम बार ग्रीष्म ओलंपिक समारोह का उद्घाटन समारोह किसी स्टेडियम में नहीं बल्कि खुले में आयोजित किया गया। उद्घाटन समारोह का जो परेड है, मार्च पास्ट है, वो सीन नदी जिसके किनारे पेरिस शहर स्थित है पर तैरती नावों पर आयोजित किया गया। ठीक है, एंड जो समापन समारोह है वो किस स्टेडियम में हुआ? जो समापन समारोह है वह स्टेड डी फ्रांस स्टेडियम में, फ्रांस की सबसे बड़ी स्टेडियम में संपन्न हुआ। जो 2024 पेरिस फ्रांस का ओलंपिक है, यह 26 जुलाई से 11 अगस्त 2024 तक चला। एंड इसमें 206 राष्ट्रीय ओलंपिक समितियां के पदक विजेताओं के लगभग 15,500 खिलाड़ियों ने भाग लिया। एंड दोस्तों जो समापन समारोह होता है वो आईओसी का अध्यक्ष करता है। तो यहाँ पे अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के अध्यक्ष कौन है? थॉमस बाक ने एथलीटों और फ्रांसीसी तैराक लियोन मारचंद के साथ मेजबान शहर पेरिस फ्रांस में 11 अगस्त 2024 को लौ बुझाकर, जो मसाल होता है उसको बुझाकर आधिकारिक रूप से 33वां ग्रीष्मकालीन ओलंपिक की समापन की घोषणा की। प्रतीकात्मक रूप से अंतर्राष्ट्रीय झंडे को लॉस एंजिल्स शहर को सौंप दिया गया, जो 34वें ग्रीष्मकालीन ओलंपिक की मेजबानी करेगा। तो इससे दो चार क्वेश्चन बन जाता है दोस्तों। सबसे पहला क्वेश्चन तो यही होगा कि ओलंपिक का समापन की घोषणा कौन करता है? तो आईओसी का अध्यक्ष करता है। और क्या करके समापन किया जाता है? तो लौ जो मसाल होता है उसको बुझाकर, यहाँ पे देख सकते हैं क्वेश्चन पूछा भी था, ठीक है, तो आप जान सकते हैं। एंड अब चलते हैं ध्वजवाहक के बारे में जानते हैं। जैसे कि ध्वजवाहक क्या होता है कि खेल के उद्घाटन समारोह और परेड के दौरान अपने देश के दल का नेतृत्व करने वाला पहला व्यक्ति होता है। तो यहाँ पे उद्घाटन समारोह यानी ओपनिंग सेरेमनी में कौन ध्वजवाहक रहा भारत की तरफ से? तो भारत की तरफ से दो लोग हुए, एक पीवी सिंधु बैडमिंटन से, एक शरत कमल टेनिस से। पीवी सिंधु बैडमिंटन से हैं जो ओलंपिक में दो बार पदक विजेता हो चुकी हैं। 2016 रियो ओलंपिक में इन्होंने बैडमिंटन में रजत जीता था एंड 2020 टोक्यो जापान में इन्होंने कांस्य पदक जीता था। शरत कमल जो टेनिस से हैं, तीन बार के राष्ट्रमंडल खेलों की विजेता हैं। एंड दोस्तों आपने जान लिया उद्घाटन समारोह में पीवी सिंधु एंड शरत कमल ने ध्वजवाहक बने। एंड समापन समारोह में यानी क्लोजिंग सेरेमनी में मनु भाकर निशानेबाजी एंड पीआर श्रीजेश हॉकी, ये दोनों समापन समारोह में ध्वजवाहक रहे। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिसे हम देख लेते हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट में क्या है कि 1920 ग्रीष्मकालीन ओलंपिक में भारतीय ध्वज ले जाने वाले प्रथम भारतीय थे तो वो थे पूर्णिमा पर्वत। एंड नेक्स्ट है कि साडनी विल्सन उन्नीस सौ बानवे बार्सिलोना ओलंपिक में भारतीय ध्वजवाहक बनने वाली पहली महिला बनी। वेरी इंपॉर्टेंट है सारनी विल्सन उन्नीस सौ बानवे बार्सिलोना ओलंपिक में भारतीय ध्वजवाहक बनने वाली पहली महिला बनी। एंड नेक्स्ट है मेरी कॉम और मनप्रीत सिंह 2020 टोक्यो ओलंपिक में संयुक्त रूप से भारतीय ध्वजवाहक थे उद्घाटन समारोह में। याद रखिएगा 2020 टोक्यो ओलंपिक में उद्घाटन समारोह में कौन था? तो मेरी कॉम मनप्रीत सिंह। और समापन समारोह में बजरंग पुनिया। यहाँ पे दिया हुआ है कि ध्वजवाहक होता क्या है। जो ध्वजवाहक होता है वह खेल के दौर उद्घाटन समारोह जो है और परेड के दौरान अपने देश के दल का नेतृत्व करने वाला पहला व्यक्ति होता है। अब बात करते हैं दोस्तों शुभंकर की। 2024 पेरिस ओलंपिक का शुभंकर यानी मस्कट क्या है, तो सबसे पहले जान लेते हैं जो शुभंकर की शुरुआत हुआ था। शुभंकर की शुरुआत उन्नीस सौ अड़सठ मैक्सिको सिटी में हुआ था और पहला शुभंकर था पालोमा कबूतर। लेकिन आधिकारिक रूप से शुभंकर की शुरुआत उन्नीस सौ बहत्तर म्यूनिख पश्चिमी जर्मनी में हुआ था, जिसका शुभंकर था वाल्दी एक शिकारी कुत्ता। तो शुभंकर 2024 पेरिस ओलंपिक का क्या है दोस्तों? तो यहाँ पे ओलंपिक फ्रीज क्या है शुभंकर? ओलंपिक फ्रीज एक फ्रीजियन कैप यानी टोपी है जो पारंपरिक छोटा फ्रीजियन टोपियों पर आधारित है, जिनके आकार के शुभंकर बनाए गए हैं। इसका नाम और डिजाइन को स्वतंत्रता के प्रतीक के रूप में और फ्रांसीसी गणराज्य के प्रतीकात्मक आंकड़ों का प्रतिनिधित्व करने के लिए चुना गया है। तो दोस्तों 2024 पेरिस ओलंपिक का शुभंकर है ओलंपिक फ्रीज एक फ्रीजियन कैप। जबकि 2020 टोक्यो ओलंपिक का शुभंकर क्या था? मिराई तोआ। क्या था? मिराई तोआ। अब बात करते हैं आदर्श वाक्य यानी कि मोटो की। आदर्श वाक्य क्या था 2024 पेरिस ओलंपिक का? 2024 पेरिस ओलंपिक का जो आदर्श वाक्य था वह था गेम वाइड ओपन, यानी अकेले हम तेजी से आगे बढ़ते हैं लेकिन साथ मिलकर हम आगे बढ़ते हैं। ये 2024 पेरिस ओलंपिक का मोटो है। जबकि 2020 टोक्यो जापान ओलंपिक का मोटो था यूनाइटेड बाय इमोशन।
आगे है दोस्तों 2024 पेरिस ओलंपिक में चार नए खेल शामिल किए गए हैं। मोस्ट इम्पोर्टेंट है दोस्तों, ये चार नए खेल कौन कौन से हैं? यहाँ पे चार नए खेल शामिल किए गए हैं, breaking, surfing, sport climbing, skateboarding. ये चार नए गेम शामिल किए हैं, याद रखिएगा। एंड दोस्तों सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि ओलंपिक में क्रिकेट को भी शामिल कर लिया गया है, जो 2028 लॉस एंजल्स अमेरिका में क्रिकेट का आयोजन किया जाएगा। जो प्रथम बार आयोजन प्रथम बार शामिल कब किया गया था क्रिकेट को? 1900 पेरिस फ्रांस में किया गया था। दोस्तों ये सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट जो पिछले अध्याय से भी, इतिहास से भी जुड़े हुए हैं, सभी को मैंने इंक्लूड किया है। एक ही वीडियो में आपका गागर में सागर भरने की मैं कोशिश की हूँ। अब बात करते हैं पदक तालिका की। दोस्तों पदक तालिका में जो है पेरिस ओलंपिक में संयुक्त राज्य अमेरिका 126 पदकों के साथ पदक तालिका में सबसे आगे रहा और भारत 6 पदकों के साथ इकहत्तरवें स्थान पर रहा। तो सबसे फर्स्ट स्थान पर कौन आया है? संयुक्त राज्य अमेरिका फर्स्ट स्थान पर आया है संयुक्त राज्य अमेरिका, जो 40 स्वर्ण पदक, 44 रजत पदक, 42 कांस्य पदक, कुल 126 पदक प्राप्त किया है। एंड दोस्तों दूसरे स्थान पर कौन आया है? दूसरे स्थान पर आया है चीन। चीन जो है आपका 40 स्वर्ण पदक, 27 रजत पदक, 24 कांस्य पदक और कुल इक्यानवे पदक प्राप्त किया है। एंड तीसरे स्थान पर कौन है? तीसरे स्थान पर जापान है। एंड चौथे पर है आपका ऑस्ट्रेलिया, पांचवें पर फ्रांस। ठीक है, तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि जो फ्रांस है कुल चौंसठ पदक प्राप्त किया है, जबकि ऑस्ट्रेलिया जो है तिरपन पदक प्राप्त किया है। फिर भी ऑस्ट्रेलिया जो है चौथे स्थान पे है। दोस्तों स्वर्ण पदक के अनुसार स्थान निर्धारित किया जाता है। इसमें ऑस्ट्रेलिया अठारह स्वर्ण पदक प्राप्त किया है और फ्रांस सोलह, इसलिए ऑस्ट्रेलिया को चौथे स्थान पर रखा गया है और फ्रांस को पांचवें। जो हमारा भारत है, भारत जो है छः पदक प्राप्त किया है इस ओलंपिक में, 2024 पेरिस ओलंपिक में छः पदक प्राप्त किया है और इकहत्तरवें स्थान पर है, जिसमें से जो भारत है एक भी स्वर्ण पदक प्राप्त नहीं किया इस बार, एंड एक रजत पदक प्राप्त किया है और पांच कांस्य पदक, कुल छः पदक प्राप्त भारत किया है। तो याद रखिएगा, कुल छः पदक, पांच कांस्य पदक, एक रजत पदक।
आगे है दोस्तों कि पेरिस ओलंपिक में तीसरा सर्वश्रेष्ठ भारतीय प्रदर्शन है यह। सबसे ज़्यादा अच्छा प्रदर्शन था 2020 टोक्यो ओलंपिक में, जिसमें सबसे ज़्यादा आज तक में पदक प्राप्त किया है, सात पदक, इन सात मेडल प्राप्त किया था 2020 टोक्यो में, जिसमें से एक स्वर्ण, दो रजत, चार कांस्य पदक जीता हुआ था भारत ने। तो पेरिस ओलंपिक में 117 सदस्यीय खिलाड़ियों की टीम वाले भारत ने केवल छह पदक जीते, एक रजत और पांच कांस्य पदक जीते। छह भारतीय खिलाड़ी चौथे स्थान पर रहे, यानी कि और मामूली अंतर से कांस्य पदक से भूल गए, चूक गए। छह लोग ऐसे थे कि कांस्य पदक पाने वाले थे बट चूक गए। एंड दोस्तों ग्रीष्मकालीन ओलंपिक में भारत के लिए तीसरा सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन था यह। ओलंपिक में भारत का सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन 2020 टोक्यो ओलंपिक में था, जहां भारत ने सात पदक जीते, जिसमें एक स्वर्ण, दो रजत, चार कांस्य पदक जीता था। तो उसमें कौन कौन, एक स्वर्ण किसने जीता था? नीरज चोपड़ा सत्तासी दशमलव पाँच आठ मीटर थ्रो करके भाला फेंक में। एक रजत मीराबाई चानू वेट लिफ्टर में, दो रजत जीता था मीराबाई चानू एक वेट लिफ्टर में और रवि कुमार दहिया कुश्ती में। कांस्य पदक चार जीता था, जिसमें लवलीना बोरगोहेन बॉक्सिंग में, पीवी सिंधु बैडमिंटन में, बजरंग पुनिया कुश्ती में और भारतीय हॉकी टीम। एंड दोस्तों भारत का दूसरा सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन था 2012 लंदन ओलंपिक में था, जब उसने छह पदक जीता था, दो रजत और चार कांस्य पदक। और ये पेरिस जो है तीसरा सबसे सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन रहा। तो यहाँ पे देखते हैं पेरिस ओलंपिक में भारतीय पदक विजेता। तो दोस्तों Paris Olympic 2024 में भारत ने छह पदक जीते, जिसमें से एक रजत और पांच कांस्य पदक जीते। ठीक है, एंड इसमें कौन कौन है? पहला है आपकी मनु भाकर, जो Paris Olympic 2024 में भारत की तरफ से पहला मेडल लाई। मनु भाकर जो महिलाओं की, मनु भाकर जो है महिलाओं की 10 मीटर एयर पिस्टल में कांस्य पदक जीती हैं। एंड दूसरा मेडल जीते हैं मनु भाकर और सरबजीत सिंह, दोनों ने मिलकर 10 मीटर एयर राइफल में पिस्टल मिश्रित टीम शूटिंग में कांस्य पदक जीता।
एंड तीसरा मेडल जीते हैं स्वप्निल कुसाले, जो पुरुषों की 50 मीटर राइफल थ्री पोजीशन में कांस्य पदक जीते। चौथा मेडल है भारतीय पुरुष हॉकी टीम, जो पुरुष हॉकी में कांस्य पदक जीता है। एंड पांचवा मेडल है नीरज चोपड़ा, जो है भाला फेंक में रजत पदक इस बार जीते हैं। पिछली बार इन्होंने सत्तासी दशमलव पाँच आठ मीटर थ्रो करके स्वर्ण पदक जीता था और इस बार इन्होंने रजत पदक जीता है। एंड छठवां मेडल प्राप्त किए हैं अमन सेहरावत, जो है पुरुषों की संतावन के जी फ्री स्टाइल वर्ग में कांस्य पदक इन्होंने जीता है। ये छह मेडल इन्होंने जीता है, जिसमें से तीन जो है, तीन मेडल जो है आपके जो है निशानेबाजी में, एक आपके तीन कांस्य पदक निशानेबाजी में, एक कुश्ती में जीता हुआ है और एक हॉकी में, पांच हो गए, और एक भाला फेंक में रजत पदक। तीन एक एक, यानी कि कुल पांच जो है आपके ब्रॉन्ज मेडल हुए, तीन आपके निशानेबाजी में, एक कुश्ती में, एक हॉकी टीम में और एक आपके हुए भाला फेंक में रजत पदक। दोस्तों अब इन छहों के बारे में मैं आपको डिटेल में बताऊंगी, जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही आरामदायक होगा। अच्छे से एक एक खिलाड़ी के बारे में मैं डिटेल में समझाऊंगी, तो यहाँ पे बने रहिएगा, बस आपको सभी चीज़ें मिलेंगी। तो सबसे पहले बात करते हैं निशानेबाजी में भारत ने कितने पदक प्राप्त किए हैं, ये भी क्वेश्चन पूछ सकता है। तो निशानेबाजी ने भारत में पेरिस ओलंपिक में तीन कांस्य पदक जीते हुए हैं। तो उसमें से पहला है मनु भाकर, जो कांस्य पदक जीती हैं दस metre air rifle air pistol में। इनका चित्र भी यहाँ पे मैंने रखा हुआ है मनु भाकर जी का। तो मनु भाकर जी कांस्य पदक जीती हैं दस मीटर एयर पिस्टल में। तैंतीसवें ओलंपिक पेरिस 2024 को इन्होंने पहला पदक दिलाया है। एंड ओलंपिक में निशानेबाजी में पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला निशानेबाज बनी हैं। जैसा कि इससे पहले आप लोग जानते थे दोस्तों कि ओलंपिक में पदक जीतने वाली पहली महिला जो थी वह थी हमारी कर्णम मल्लेश्वरी। कौन थी?
कर्णम मल्लेश्वरी 2000 सिडनी ओलंपिक में, वो भी किसमें? तो भारोत्तोलन में, ठीक है। कर्णम मल्लेश्वरी जो है भारत की तरफ से भाग लेने वाली पहली महिला बनी थी। और ये जो है मनु भाकर जो है वो किसी ओलंपिक में निशानेबाजी में पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला निशानेबाजी बनी है। अभी तक निशानेबाजी में ओलंपिक में कोई पदक नहीं जीता था, ये पहली महिला हैं। इसी के संबंध में कुछ हम इम्पोर्टेंट पॉइंट बताएंगे दोस्तों कि ओलंपिक में निशानेबाजी में भारत के लिए पदक जीतने वाले पहले निशानेबाज कौन थे? वो थे दोस्तों राज्यवर्धन सिंह राठौर। कौन थे? राज्यवर्धन सिंह राठौर 2004 एथेंस ओलंपिक में ये रजत पदक जीते थे। वहीं आगे है कि ओलंपिक में निशानेबाजी में एकमात्र स्वर्ण पदक किसने जीता? तो वो है अभिनव बिंद्रा, जो 2008 बीजिंग ओलंपिक में जीते थे। ठीक है, 2008 बीजिंग ओलंपिक में अभिनव बिंद्रा ने स्वर्ण पदक जीता था 10 मीटर एयर राइफल में। आगे है ओलंपिक के एक ही संस्करण में दो पदक जीतने वाले भारतीय एथलीट कौन थे दोस्तों? तो नॉर्मन प्रिचर्ड, जो 1900 ओलंपिक में 200 मीटर दौड़ और 200 मीटर बाधा दौड़ में रजत पदक जीता। यानी एक ही ओलंपिक में दो पदक जीतने वाले पहले थे नॉर्मन प्रिचर्ड। भारत ने ओलंपिक में कब भाग लिया सबसे पहले? तो 1900 पेरिस फ्रांस में, ये भी याद रखिएगा। और नॉर्मन प्रिचर्ड जो है एक ही ओलंपिक में दो पदक जीतने वाले पहले भारतीय बने थे, जब जो कि अब मनु भाकर जो है दूसरी भारतीय बन गई हैं। तो मनु भाकर जो है 2024 Paris Olympic में शूटिंग में दो कांस्य पदक जीती और आज़ादी के बाद ओलंपिक के एक ही संस्करण में दो पदक जीतने वाली पहली भारतीय यह बनी है। तो पहला इन्होंने मेडल जीता कांस्य पदक, जो Paris Olympic 2024 को पहला पदक दिलाया, और दूसरा जो है एक मिक्स, मिश्रित प्रतिस्पर्धा मनु भाकर और सरबजीत सिंह मिल करके इन्होंने जीता। तो इसलिए ये जो है दो पदक एक ही संस्करण में जीतने वाली पहली महिला बनी है और ये दूसरी खिलाड़ी बनी है, पहले आपके नाम प्रिचर्ड थे। क्वेश्चन नंबर, सॉरी दोस्तों, यहाँ पे अब बात करेंगे मनु भाकर और सरबजीत सिंह के मिलकर जो मिश्रित स्पर्धा है जिसमें मिलकर कांस्य पदक जीते थे। इस प्रकार मनु भाकर का दो पदक हो जाता है। तो मनु भाकर और सरबजीत सिंह मिलकर कांस्य पदक जीते। तो यहाँ पे मैंने इमेज लगाया हुआ है मनु भाकर और सरबजीत सिंह का। तो इन्होंने दोनों मिलकर क्या जीते? कांस्य पदक जीते। किस स्पर्धा में? 10 मीटर एयर पिस्टल मिश्रित टीम निशानेबाजी में।
किसको हराकर जीता दोस्तों? ये ओह ए जिन और वोनहो ली की दक्षिण कोरिया की जोड़ी को सोलह दस से हराकर जीता। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे देख लेते हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि भारत ने पहली बार ओलंपिक निशानेबाजी की मिश्रित स्पर्धा में पदक जीता है। अभी तक मिश्रित निशानेबाजी में नहीं जीता था, तो भारत ने पहली बार ओलंपिक निशानेबाजी की मिश्रित स्पर्धा में पदक जीता। इस ओलंपिक में मनु भाकर के लिए दूसरा और सरबजीत सिंह के लिए पहला पदक था। अब बात करते हैं तीसरा निशानेबाजी में, क्योंकि निशानेबाजी में तीन कांस्य पदक भारत ने जीता है, एक कुश्ती में, एक हॉकी में, पांच कांस्य पदक हुए। तो तीसरा निशानेबाजी में कांस्य पदक किसने जीता है दोस्तों? वो हैं स्वप्निल कुसाले, महाराष्ट्र के, जिन्होंने कांस्य पदक जीता है। किस स्पर्धा में? पुरुषों की 50 मीटर राइफल थ्री पोजीशन में इन्होंने जीता है, जिसका इनका इमेज भी यहाँ मैंने लगाया हुआ है। इम्पोर्टेंट पॉइंट ये है दोस्तों कि ओलंपिक की राइफल स्पर्धा में पदक जीतने वाले पहले भारतीय निशानेबाज अभिनव बिंद्रा 2008 बीजिंग ओलंपिक में 10 मीटर एयर राइफल में स्वर्ण पदक जीते थे, राइफल स्पर्धा में, याद रखिएगा। आगे चलते हैं, ये तीन आपके निशानेबाजी में कांस्य पदक हो गए, दो मनु, एक मनु भाकर और दूसरा पदक मनु भाकर और सरबजीत सिंह मिलकर के, और तीसरा जो है स्वप्निल कुसाले ने कांस्य पदक जीता है। अब बात करते हैं जो भारतीय हॉकी टीम है, इसने एक कांस्य पदक जीता, इसको हराकर स्पेन की टीम को दो एक से हराकर। इसके कप्तान कौन थे? तो हरमनप्रीत सिंह थे। और दोस्तों अनुभवी गोलकीपर पी आर श्रीजेश जो केरल के थे, इन्होंने हॉकी से संन्यास की घोषणा कर दी। एंड दोस्तों भारत जो है बावन साल पहले खेले गए म्यूनिख पश्चिमी जर्मनी ओलंपिक 1972 के बाद पहली बार हॉकी में लगातार पदक जीते हैं। तो हॉकी में लगातार पदक यानी कि 1920 और 2024, 1920 टोक्यो जापान ओलंपिक में भी भारत ने कांस्य पदक जीता था और 2024 Paris Olympic में भी भारत ने कांस्य पदक जीता। ठीक है, तो उससे पहले कांस्य पदक कब जीता था? उन्नीस सौ अड़सठ, उन्नीस सौ बहत्तर। यानी कि दोस्तों जैसे कि बात करते हैं स्वर्ण पदक किसने जीता जीता उन्नीस सौ दो हज़ार चौबीस Paris Olympic में नीदरलैंड की टीम ने जीता। हॉकी में स्वर्ण पदक किसने जीता? नीदरलैंड की टीम। हॉकी में रजत पदक किसने जीता? जर्मनी। कांस्य पदक जो भारतीय टीम है वह जीती है। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है हॉकी से रिलेटेड कि भारत जो भारत है, भारत जो है ओलंपिक में हॉकी में अब तक तेरह पदक जीत चुका, जिसमें से आठ स्वर्ण, एक रजत और चार कांस्य पदक। ठीक है दोस्तों, जिसमें से 1928, जैसे कि भारत ने ओलंपिक में सबसे पहले स्वर्ण पदक कब जीता? तो 1928 में हॉकी में जीता। और भारत ओलंपिक में आधिकारिक रूप से कब भाग लिया? तो 1928 एम्स्टर्डम हॉलैंड ओलंपिक में। तो 1928 एम्स्टर्डम हॉलैंड ओलंपिक से लेकर 1980 मास्को तक लगातार स्वर्ण पदक जीता, 1960 को छोड़कर, इसमें से आठ स्वर्ण पदक जीते। उसके बाद 1960 में रोम में रजत पदक जीता, रजत पदक एक ही जीता है अभी तक। फिर उन्नीस सौ अड़सठ मैक्सिको सिटी, उन्नीस सौ बहत्तर म्यूनिक, 2020 टोक्यो जापान और 2024 पेरिस फ्रांस में चार कांस्य पदक जीते। ठीक है, तो इस प्रकार कुल तेरह पदक भारतीय भारत ने हॉकी में ओलंपिक में जीता हुआ है, आठ स्वर्ण, एक रजत, चार कांस्य पदक। एंड दोस्तों भारत ओलंपिक में प्रथम स्वर्ण पदक 1928 एम्स्टर्डम हॉलैंड ओलंपिक में जीता था। अब बात करते हैं, चार आपके कांस्य पदक हो गए, तीन निशानेबाजी में, एक हॉकी टीम ने, पुरुष हॉकी टीम में। अब पांचवा कांस्य पदक कुश्ती में जीता हुआ है अमन सेहरावत ने। अमन सेहरावत हरियाणा के हैं जो कांस्य पदक जीते हैं। यहाँ पे आपका चित्र दिया हुआ है। इन्होंने कितने भार वर्ग में, संतावन के जी भार वर्ग में, याद रखिएगा ये भी पूछा जाता है। किसको हराकर जीता? तो ये आपको प्यूर्टो रिको के डेरियान टोई क्रूज को तेरह पाँच के अंतर से हराकर जीता। और इसी कुश्ती में दोस्तों आप सबको पता है विनेश फोगाट को डिस्क्वालीफाई किया गया है, तो उससे रिलेटेड जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है उसको हम समझ लेते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं आपके विनेश फोगाट का यहाँ पे चित्र दिया हुआ है। तो विनेश फोगाट जो है हरियाणा की हैं, जो 50 किलोग्राम भार वर्ग में अयोग्य घोषित कर दिया गया 100 ग्राम ज़्यादा वजन होने के चलते। पहली बार ओलंपिक रेसलिंग के फाइनल में पहुंचने वाली भारत की पहली महिला स्टार बनी है विनेश फोगाट। ठीक है, फाइनल में इन्होंने दो क्रॉस करके गोल्ड मेडल के लिए इन्होंने क्वालिफाई किया था। क्यूबा की यूस्नेलिस गुजमैन लोपेज को पाँच जीरो से हराकर स्वर्ण पदक में अपनी जगह बनाई थी, लेकिन 100 ग्राम ज़्यादा होने से अयोग्य घोषित कर दिया गया। दोस्तों फाइनल के लिए अयोग्य घोषित किया गया है, लेकिन जो इन्होंने रजत पदक जीता हुआ है इस पदक को इनको नहीं दिया गया है, इनको मिलना चाहिए। अगर कहीं इनको रजत पदक मिल जाता है तब आपको ओलंपिक में सात पदक हो जाएंगे, ठीक है, लेकिन अभी नहीं मिला है, अभी इतना इनको, इसलिए छः पदक हैं, ठीक है। तो अगर भविष्य में इनको मिलता है तो सात पदक आप इंक्लूड कर लीजिएगा, फिर ये मत कहिएगा कि आप छः ही बताए हैं, ठीक है। तो अभी नहीं मिला है तो इनको डिस्क्वालीफाई कर दिया गया है। एंड फिर जो है अमन, जो अमन सेहरावत है जो कांस्य पदक जीते हुए हैं, तो अमन सेहरावत जो है, सेहरावत जो है वो ओलंपिक में पदक जीतने वाले सबसे कम उम्र के भारतीय बने हैं, जो 21 साल 24 दिन के हैं दोस्तों। तो ये क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट है कि ओलंपिक में पदक जीतने वाले सबसे कम उम्र के भारतीय कौन बने हैं, तो 21 साल 24 दिन के अमन सेहरावत जो है कुश्ती में। एंड किसका रिकॉर्ड तोड़ा है इन्होंने? पीवी सिंधु 2016 रियो ओलंपिक में जो 21 साल 1 महीने 14 दिन उम्र में रजत जीती थी, ठीक है। तो इससे पहले पीवी सिंधु थी सबसे कम उम्र की। जो पीवी सिंधु हैं ग्रीष्मकालीन ओलंपिक में सबसे कम उम्र की पदक जीतने वाली महिला है, और पुरुषों में है आपके अमन सेहरावत। अब बात करते हैं दोस्तों, पांच कांस्य पदक आपके हो गए, तीन निशानेबाजी में, एक आपकी भारतीय हॉकी टीम और एक कुश्ती में। पांचवा छठवां पदक है आपके भाला फेंक में रजत पदक प्राप्त किया है नीरज चोपड़ा ने। नीरज चोपड़ा ने रजत पदक प्राप्त किया है। कितना फेंक कर दोस्तों? इन्होंने नवासी दशमलव चार पाँच मीटर भाला फेंक कर रजत पदक इस बार जीता है। इससे पहले इन्होंने 2020 टोक्यो ओलंपिक में सतासी दशमलव पाँच आठ मीटर फेंक कर स्वर्ण पदक जीता था। और इस बार टोक्यो, इस बार Paris Olympic 2024 में भाला फेंक में स्वर्ण पदक किसने जीता? तो अरशद नदीम जो पाकिस्तान के हैं, जिन्होंने स्वर्ण पदक जीता है। दोस्तों इन्होंने आज तक के सभी रिकॉर्ड को तोड़ दिया है। बानवे दशमलव नौ सात मीटर भाला फेंक कर किसका रिकॉर्ड तोड़ा है दोस्तों? इन्होंने रिकॉर्ड तोड़ा है, इन्होंने रिकॉर्ड तोड़ा है नॉर्वे के आंद्रियास टी का, जो ओलंपिक रिकॉर्ड तोड़ा है। ये 2008 बीजिंग ओलंपिक में नब्बे दशमलव पाँच सात मीटर भाला फेंके थे। इन्होंने अरशद नदीम ने बानवे दशमलव नौ सात मीटर भाला फेंक कर सभी रिकॉर्ड, इनके रिकॉर्ड को भी तोड़ दिया। और इसमें कांस्य पदक किसने जीता? भाला फेंक में स्वर्ण पदक जीता और अरशद नदीम ने पाकिस्तान के बानवे दशमलव नौ सात मीटर भाला फेंककर। रजत पदक जीता भारत ने, जिसमें नीरज चोपड़ा ने नवासी दशमलव चार पाँच मीटर भाला फेंककर। और कांस्य पदक किसने जीता दोस्तों? कांस्य पदक जीता ग्रेनेडा के एंडरसन पीटर्स अट्ठासी दशमलव पाँच चार मीटर भाला फेंक कर। तो अब बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट की। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों, जैसे कि भारत की 16 खेलों की 117 खिलाड़ी भाग लिए। कितने खेलों की? 16 खेलों की भारत की तरफ से 16 खेलों की 117 खिलाड़ी भाग लिए, जिसमें 47 महिला प्लस 70 पुरुष एथलीट ने भाग लिया। भारतीय दस्ते में सबसे ज़्यादा 29 खिलाड़ी केवल एथलेटिक्स के थे। दोस्तों दल में, यहाँ दाल नहीं है, दल में कुल 23 राज्यों के खिलाड़ी भाग लिए। कितने राज्यों के? 23 राज्यों के। इनमें से सबसे ज़्यादा किस राज्य के खिलाड़ी भाग लिए? तो 22 खिलाड़ी केवल हरियाणा से भाग लिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सबसे ज़्यादा हरियाणा से 22 खिलाड़ी, फिर पंजाब से 20 खिलाड़ी, तमिलनाडु से 14 खिलाड़ी, तेलंगाना से 5, उत्तर प्रदेश से 7 खिलाड़ी भाग लिए। एंड दोस्तों यहाँ पे सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं बता रही हूँ जो आपके लिए आवश्यक है। दूसरा है 2024 पेरिस ओलंपिक में प्रथम गोल्ड किसने जीता? तो चीन ने जीता। एंड हॉकी में महिला और पुरुष दोनों टीमों का गोल्ड जीतने वाला विश्व का पहला देश कौन बन गया है? वो है नीदरलैंड। नेक्स्ट है, चौथा है आपका कि Paris Olympic 2024, Paris Olympic 2024, यहाँ पे दोस्तों थोड़ा कम यहाँ पे पड़ रहा है, थोड़ा सा इसको गाढ़ा कर देती हूँ। हाँ, तो Paris Olympic 2024 में पुरुषों की 100 मीटर स्प्रिंट में स्वर्ण पदक जीतने वाला धावक है, वेरी इंपॉर्टेंट है। तो Paris Olympic 2024 में पुरुषों की 100 मीटर स्प्रिंट में स्वर्ण पदक जीतने वाला धावक है नोआ लायल्स, यूएसए यानी संयुक्त राज्य अमेरिका का धावक है। याद रखिएगा नोआ लायल्स जो पुरुषों की 100 मीटर स्प्रिंट में स्वर्ण पदक जीता है। पांचवा है 2024 पेरिस ओलंपिक में टेनिस के मेन सिंगल्स में गोल्ड पाया, किसने पाया? तो नोवाक जोकोविच, जो सर्बिया के खिलाड़ी हैं, जो टेनिस एकल में सबसे उम्रदराज स्वर्ण पदक विजेता हैं, सबसे ज़्यादा उम्र की। ये किसको हराकर जीते हैं? कार्लोस अल्कारेज को, जो रजत पदक जीती हैं।
छठा है दोस्तों, किस देश की फुटबॉल टीम ने 32 साल बाद गोल्ड जीता है? तो वह स्पेन है, जो फाइनल में फ्रांस को हराकर 32 साल बाद गोल्ड जीता है। नेक्स्ट है कि 2024 पेरिस ओलंपिक में 44 वर्ष के सबसे उम्रदराज खिलाड़ी कौन है दोस्तों? वो है रोहन बोपन्ना, टेनिस खिलाड़ी। इन्होंने टेनिस से रिटायरमेंट ले लिया है। सबसे ज़्यादा उम्र 44 वर्ष के ये Paris Olympic 2024 में व्यक्ति हैं। आठवां पॉइंट है कि 2024 में हिस्सा लेने वाली सबसे युवा भारतीय कौन है? तो वो है दोस्तों धीनिधि दे सिंधु, ठीक है, जो ये ओलंपिक इतिहास में दूसरी सबसे युवा भारतीय होंगी धीनिधि दे सिंधु। पहली युवा भारतीय थी आरती शाह, जो 11 साल की उम्र में उन्नीस सौ बावन हेलसिंकी ओलंपिक में हिस्सा लिया था, तैराकी में। किसमें लिया था? तैराकी में। तो दोस्तों यहाँ पे टाइपिंग मिस्टेक हो गया है, यहाँ पे यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। जो है आरती शाह जो है तैराकी में उन्नीस सौ बावन हेलसिंकी में हिस्सा लिया था 11 साल की उम्र में। तो 11 साल की तैराक यहाँ पे होगा, तरह नहीं है यहाँ पे, यहाँ पे तैराक है, ठीक है। यहाँ पे ये सबसे युवा भारतीय आरती शाह है, 11 साल की तैराक, ठीक है, तैराक यहाँ पे होगा, 11 साल की तैराक, ठीक है। उन्नीस सौ बावन हेलसिंकी ओलंपिक में इन्होंने हिस्सा लिया था। और 2024 पेरिस फ्रांस में सबसे युवा खिलाड़ी कौन है? तो धीनिधि दे सिंधु, ये ओलंपिक इतिहास में दूसरी सबसे युवा खिलाड़ी है, भारतीय होंगी। अब दूसरी पहली कौन थी? आरती शाह। एंड नौवां पॉइंट है कि 2024 के लिए भारतीय टीम का मुख्य स्पॉन्सर कौन बना? तो दोस्तों अडानी ग्रुप बना। कौन बना? अडानी ग्रुप। अदानी ग्रुप ने घोषित किया है कि वह 2024 के पेरिस ओलंपिक में भारतीय टीम का प्रायोजक थे। इसके साथ ही उन्होंने अभियान भी शुरू किया है जिसका थीम है देश का गीत एट ओलंपिक्स। क्या थीम है? देश का गीत एट ओलंपिक।
एंड दसवां पॉइंट है दोस्तों कि आईओसी यानी कि इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक संघ ने Paris Olympic 2024 में भाग लेने वाले खिलाड़ियों को प्रोत्साहित करने के लिए किस पल की घोषणा की थी? किस पहल की दोस्तों, यहाँ पे पहल होगा, कहीं कहीं टाइपिंग मिस्टेक है, किस पहल की घोषणा की थी, ठीक है, किस पहल की घोषणा की थी? तो लेट्स मूव इंडिया की घोषणा की थी। ग्यारहवां पॉइंट है कि Paris Olympic 2024 की ज्यूरी में शामिल होने वाली पहली भारतीय महिला कौन है? तो वो है बिल्किस मीर। बारहवां इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि P U M A Puma जो sports, sports brand Puma India Paris Olympic 2024 के लिए भारतीय ओलंपिक संघ आई ओ ए, आई ओ ए यहाँ पे जो है ए गलत, ये नहीं होगा, आई ओ ए होगा, ठीक है। भारतीय ओलंपिक संघ को हम शॉर्ट में क्या बोलते हैं? आई ओ ए के साथ साझेदारी की है और भारतीय दल के आधिकारिक फुटवियर पार्टनर भी था Puma sports brand Puma India ने। एंड दोस्तों तेरहवां पॉइंट है कि Paris Olympic 2024 में अभिनव बिंद्रा को मशाल वाहक के रूप में चुना गया है। तो अभिनव बिंद्रा को किसके रूप में चुना गया है? तो अभिनव बिंद्रा को Paris Olympic 2024 में मशाल वाहक के रूप में चुना गया था, याद रखिएगा। नेक्स्ट पॉइंट है कि Paris Olympic 2024 के लिए भारतीय दल का चीफ डी मिशन गगन नारंग को बनाया गया था। किसको बनाया गया था? गगन नारंग को। एंड डिप्टी से चीफ डी मिशन किसे बनाया गया था? यहाँ सेफ लिखा गया है दोस्तों, उस समय ध्यान नहीं आया था, अभी टाइपिंग मिस्टेक दिख रहा है। तो डिप्टी चीफ डी मिशन यहाँ पे चीफ होगा, ठीक है। डिप्टी चीफ डी मिशन थे शिवा केशवन। कौन थे? शिवा केशवन। यह ओलंपिक खेलों के दौरान पूरी टीम का प्रवक्ता होता है। तो डिप्टी चीफ डी मिशन क्या होता है? ओलंपिक खेलों के दौरान पूरी टीम का प्रवक्ता होता है। तो कौन थे? शिवा केशवन।
शिवा केशवन संरक्षक, समर्थक और चीयर लीडर्स भी हैं। और जो डिप्टी चीफ डी मिशन था होता है, इसका उद्देश्य क्या होता है? इसका उद्देश्य एथलीटों की रक्षा करते हुए टीम को प्रेरित करना और प्रोत्साहित करना होता है। पंद्रहवां पॉइंट है दोस्तों कि हाल ही में किसने भारतीय ओलंपिक संघ यानी इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन के साथ प्रमुख प्रायोजक के रूप में साझेदारी की है? तो वो है बीपीसीएल यानी कि भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड, जो एक महारत्न और फॉर्च्यून ग्लोबल 500 कंपनी ने गर्व से 2024 पेरिस ओलंपिक से लेकर 2028 लॉस एंजल्स ओलंपिक तक चार साल के लिए भारतीय ओलंपिक संघ आईओए के आधिकारिक प्रिंसिपल पार्टनर के रूप में अपनी भूमिका की घोषणा की है। ये 2024 से लेकर 28 तक रहेंगे। लास्ट पॉइंट है दोस्तों, सोलहवां पॉइंट है ओलंपिक दिवस के बारे में, वेरी इंपॉर्टेंट है। जैसा कि आप जानते हैं ओलंपिक दिवस जो है ओलंपिक के पितामह, आधुनिक ओलंपिक को शुरू करने वाले हैं बैरन पियरे डी कुबर्टिन, जिन्होंने सबसे पहले 23 जून अठारह सौ चौरानवे को पेरिस के सरबोन नामक स्थान पर आईओसी यानी इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति की स्थापना किया था, जिसके उपलक्ष्य में 23 जून को प्रतिवर्ष ओलंपिक दिवस मनाया जाता है। और इसका 2024 का विषय है चलो आगे बढ़ें और जश्न मनाएं, लेट्स मूव एंड सेलिब्रेट। लेकिन दोस्तों प्रथम बार कब मनाया गया? तो प्रथम बार बनाया गया 23 जून 1948 को प्रथम ओलंपिक दिवस मनाया गया। और इस ओलंपिक दिवस मनाने का विचार किसके मन में आया, किसको श्रेय दिया जाता है? तो चेकोस्लोवाकिया के डॉक्टर जोसेफ ग्रूस को दिया जाता है। उन्होंने ही विचार किया कि ओलंपिक दिवस 23 जून को मनाया जाए और 1948 को प्रथम ओलंपिक दिवस मनाया गया, जिसके बाद लगातार हर वर्ष 23 जून को ओलंपिक दिवस मनाया जाता है। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं कि जो प्राचीन ओलंपिक है वो सात सौ छिहत्तर ईसा पूर्व से शुरू होकर तीन सौ चौरानवे ईसा पूर्व तक चला, कुल दो सौ तिरानवे ईस्वी तक संपन्न हुआ, बारह सौ वर्षों तक। उसके बाद तीन सौ चौरानवे ईस्वी में रोम के तत्कालीन सम्राट थियोडोसियस प्रथम ने इस पर रोक लगा दिया, जिसके कारण स्थगित हो गया। पुनः इसको शुरू किया अठारह सौ छियानवे में बैरन पियरे डी कुबर्टिन ने, इसीलिए बैरन पियरे डी कुबर्टिन को ओलंपिक का, आधुनिक ओलंपिक का पितामह कहा जाता है।
एंड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट जैसे कि ओलंपिक ध्वज जो है बनाया 1913 में बैरन पियर डी कुबर्टिन ने, और सबसे पहले ओलंपिक ध्वज को फहराया गया 1920 एंटवर्प बेल्जियम ओलंपिक में। और दोस्तों ओलंपिक ध्वज में पांच छल्ले होते हैं, जो पांच छल्ले पांच रंग के होते हैं, नीला, पीला, काला, हरा, लाल। जो नीला जो है यूरोप महाद्वीप का प्रतीक, पीला एशिया महाद्वीप का प्रतीक, काला अफ्रीका महाद्वीप का प्रतीक, हरा ला, हरा ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप का प्रतीक और लाल अमेरिका महाद्वीप का प्रतीक। ये पांच छल्ले पांच महाद्वीपों के प्रतीक हैं जो दुनिया की एकता को प्रदर्शित करते हैं। और दोस्तों जो ओलंपिक आदर्श वाक्य मोटो है वह 2024 में आधिकारिक रूप से अपनाया गया, जिसको हेनरी डिडान ने सबसे पहले रचना किया। दोस्तों ओलंपिक जो आदर्श वाक्य है पहले सीटियस, अल्टियस, फोर्टियस था, लेकिन अब चार हो गए हैं, सीटियस, अल्टियस, फोर्टियस और कम्युनिटर, जिसका अर्थ होता है फास्टर, हायर, स्ट्रांगर, टुगेदर, यानी और तेज और ऊंचा और बलशाली एक साथ। ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट थे दोस्तों। एंड इस प्रकार मैंने आपको Paris Olympic 2024 के वो सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट को बताया जो आपके एग्जाम्स में आ सकते हैं। इससे बाहर एक भी क्वेश्चन नहीं आएंगे। बस इस वीडियो को दो से चार बार अच्छे से देख लीजिए और जितने भी मैंने नोट्स बनवाया हुआ है, इसमें पॉइंट बताया हुआ है, उस सब को आप लिख भी लीजिए। तो दोस्तों कैसा लगा ये वीडियो आपको ज़रूर बताइए कमेंट में, कहाँ पे मिस्टेक है ये भी बताइए। एंड I hope कि सभी को इससे संतुष्टि मिली होगी कि इसमें सभी चीज़ें समाहित हैं। मैंने इसमें बहुत मेहनत किया हुआ था दोस्तों आप सबके लिए। एंड इसी तरह आपका जो एग्ज़ाम है उत्तराखंड एल टी ग्रेड का अठारह को है, उसके बाद मध्य प्रदेश जो है वर्ग टू, यूपी टी जी टी जो BPSC TRE four आने वाला है, सभी के लिए ये जो है वीडियो बहुत ही कारगर सिद्ध होगा। तो I hope कि आप सबको संतुष्टि मिली होगी। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों तक भी शेयर की, शेयर कीजिए जिससे अन्य लोगों तक यह वीडियो पहुंच सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।